Hi everyone, undergraduate semester third practical series में आज हम दूसरा प्रैक्टिकल करेंगे to determine the Planck constant using LED. LED mean light emitting diode of known wavelength. LED की हम wavelength जानते होंगे और हमें PLANCK CONSTANT की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। सबसे पहले PLANCK CONSTANT क्या होता है, देखिए आप लोग जानते हैं कि एनर्जी ऑफ सिंगल फोटॉन किसके बराबर होती है, is directly proportional to its frequency. And E किसके बराबर होता है, एच म्यू। एच क्या हुआ, PLANCK CONSTANT। तो डेफिनेशन से इसे पढ़ने की समझने की कोशिश करते हैं। In the quantum of electromagnetism PLANCK CONSTANT is the physical constant that relates the energy carried out by single photon to its corresponding frequency. तो डेफिनेशन से आपको पता चल गया होगा कि एच क्या कर रहा है, रिलेशनशिप बना रहा है energy and the frequency of a single photon. तो एच की वैल्यू होती किसके बराबर है, एच की वैल्यू बराबर होती है 6.62 into ten raise power minus thirty four joule seconds. तो आपको ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है। इस, ये, ये आपको प्रैक्टिकल नोटबुक पे ये डेफिनेशन नहीं लिखनी है, ये सिर्फ समझाने के लिए है। आगे लाइट एमिटिंग डायोड क्या होता है ये भी सिर्फ समझाने के लिए है, ये कहीं भी आपको प्रैक्टिकल नोटबुक पे नहीं लिखना है। Light emitting diode LED is a semiconductor light source that emit light when current flow through it. ये उसका सर्किट सिंबल है लाइट एमिटिंग डायोड का। आगे हम इस प्रैक्टिकल के प्रोसीजर को देखते हैं। देखिए वीडियो में आपको प्रोसीजर दिखाई दे रहा होगा। इस प्रोसीजर को आप अपनी नो, अ, प्रैक्टिकल नोटबुक के ऊपर नोट करेंगे और इस प्रोसीजर में हो क्या रहा है इसे अब हम आगे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए आपको वीडियो में सर्किट डायग्राम दिखाई दे रही होगी। अब इस सर्किट डायग्राम में हो क्या रहा है हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। हमने बैटरी लगाई हुई है, उसके पैरेलल में हमने वोल्ट मीटर, उसके पैरेलल में डायोड L1 जो रेड डायोड है, डायोड L2 जो कि हमारा ऑरेंज डायोड होगा, डायोड L3 जो हमारा ग्रीन डायोड होगा और डायोड L4 जो हमारा ब्लू डायोड है। अब इस सर्किट में हो क्या रहा है हम उसे समझेंगे। देखिए हर एक डायोड की एक अलग-अलग थ्रेशोल्ड वोल्टेज है जिसके ऊपर ये डायोड काम करना शुरू करेगा। अब देखिए सबसे पहले हम वायर को कनेक्ट करेंगे P को A के साथ, मीन हमने डायोड L2 को कनेक्ट कर दिया, मीन रेड डायोड कनेक्ट कर दिया। हम जैसे जैसे इनपुट वोल्टेज बढ़ाएँगे, अभी मैं आपको आगे वीडियो में भी ये चीज़ दिखाऊंगा, ऐसे ऐसे ही, अ, एक ऐसा पर्टिकुलर इनपुट वोल्टेज आएगी जहां पे ये डायोड काम करना शुरू कर देगा, मीन हमें लाइट दिखना शुरू हो जाएगी। दैट वोल्टेज जहां पे हमें रेड रेड कलर की लाइट दिखना इस डायोड पे शुरू हो जाए, वो वोल्टेज क्या होगी इसकी थ्रेशोल्ड वोल्टेज। उसके बाद डायोड आगे फॉरवर्ड बाइस काम करना शुरू करेगा, उसके नीचे डायोड काम नहीं कर रहा होगा। ऐसे ही हमें ऑरेंज की वोल्टेज को जानना है, जिस वोल्टेज के ऊपर डायोड हमारा ऑरेंज काम करना शुरू कर जाए, मीन हमें लाइट दिखना शुरू हो जाए। ऐसे ही ग्रीन, ऐसे ही ब्लू। हम पहले, अ, पी को ए के साथ कनेक्ट करेंगे, फिर हम पी को बी से कनेक्ट करेंगे, पी को सी से और पी को डी से।
तो इसे हम वीडियो के थ्रू जानने की कोशिश करते हैं कि हमारी लाइट जगती है या नहीं जगती है, और हम रीडिंग्स को मेजर करना शुरू करेंगे।
जैसा कि हम वीडियो में देख रहे हैं, ये हमारा ऑपरेटस है PLANCK CONSTANT का, ये हमारा इनपुट वोल्टेज सप्लाई है और ऊपर हमारे LEDs लगे हुए हैं। और इस प्रैक्टिकल में होगा क्या कि जब ये LED ग्लो करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि डायोड की फॉरवर्ड बायस वोल्टेज कहाँ क्या है, डायोड किस वोल्टेज पे काम करना शुरू हो रहा है। तो अब हम पहले इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी हमने सर्किट को कनेक्ट किया हुआ है और अभी हमने रेड LED के साथ इसको कनेक्ट किया हुआ है सर्किट को। अब हम इनपुट वोल्टेज को बढ़ाएंगे, हम इनपुट वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, आप देख सकते हैं। और देखिए यहाँ पे हमारा ये जगना शुरू हो गया रेड LED। हाँ, आप देख सकते हैं। तो हमने रीडिंग जो नोट की है, तो रीडिंग क्या आई है हमारी, आप देख सकते हैं रीडिंग हमारी आई है 1.5 और 5 डिवीजन्स आगे। तो एक डिवीज़न हमारा 0.5 के बराबर है, तो 5 डिवीज़न मीन 0.25, तो रीडिंग हमारी आई है 1.75।
देखिए जैसे कि आपने अभी वीडियो में देखा, जो थ्रेशोल्ड वोल्टेज थी रेड लाइट की वो किसके बराबर आई, 1.75 वोल्ट। इस वोल्टेज के जब इस वोल्टेज पे हमने इनपुट वोल्टेज दी तभी हमारा LED जगना शुरू हुआ, और जहाँ उससे ज़्यादा वोल्टेज पे, इसके नी-, पीछे नीचे वोल्टेज पे हमारा LED जगना काम नहीं कर रहा था। तब हम एनर्जी की वैल्यू निकालेंगे। एनर्जी किसके बराबर आएगी, charge multiply by voltage. E क्या है, चार्ज, तो चार्ज की वैल्यू क्या है 1.6 point six into ten raise power minus nineteen, और वोल्टेज की वैल्यू क्या है 1.75। तो what is the result, 2.8 into ten raise power minus nineteen. This is the value of the energy. अब एच की वैल्यू क्या होगी, PLANCK CONSTANT की वैल्यू क्या होगी, उसे हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो PLANCK CONSTANT की वैल्यू एच की वैल्यू बराबर होगी energy 2.8 into ten raise power minus nineteen multiply by wavelength 660 multiply by ten raise power minus nine divided by velocity 3 into ten raise power eight. इसका रिजल्ट क्या आएगा, इसका जो हमारा रिजल्ट सॉल्व करने के बाद आएगा वो बराबर आएगा 6.16 into ten raise power minus thirty four joules seconds. ये हमारा रिजल्ट आएगा। This is the value of the PLANCK CONSTANT for red light. ऐसे ही हम, हम अगली वीडियो में ऑरेंज की फाइंड आउट करने की कोशिश करें।
आप देख रहे हैं हमने अभी सर्किट को कनेक्ट किया हुआ है और ऑरेंज LED के साथ हमने इसको कनेक्ट किया हुआ है। अब हम इनपुट वोल्टेज को बढ़ाएंगे और थ्रेशोल्ड वोल्टेज की वैल्यू को कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे। इनपुट वोल्टेज बढ़ रही है, तो आप देख सकते हैं हमारा LED जगना शुरू हो गया, ऑरेंज LED जगना शुरू हो गया है। तो किस वैल्यू के ऊपर ये हमें वैल्यू मिली, को-, कौन सी थ्रेशोल्ड वोल्टेज की हमारी वैल्यू आई है, देखिए ये 1.5 से 7 डिवी-, डिविजन्स आगे है। इट मीन इसकी रीडिंग बराबर होगी हमारी 1.85 के बराबर।
देखिए जैसे कि आपने अभी वीडियो में देखा हमारी ऑरेंज के लिए क्या रीडिंग आई, 1.85 वोल्ट। हमारा रिजल्ट क्या है, एनर्जी की वैल्यू क्या आएगी यहाँ से, जब हम इसे सॉल्व करेंगे हमारा रिजल्ट आएगा Point nine six multiply by ten raise power minus nineteen. और जब हम इसकी एच की वैल्यू निकालेंगे, PLANCK CONSTANT की वैल्यू निकालेंगे, फार्मूले में इंप्लीमेंटेड करके हमारा रिजल्ट आएगा six point zero one multiply by ten raise power minus thirty four joule seconds. ऐसे हम आगे ग्रीन की निकालेंगे।
जैसा कि आप देख रहे हैं अभी हमने ग्रीन LED के साथ सर्किट को कनेक्ट करके रखा हुआ है। अब हम इनपुट वोल्टेज को बढ़ाएंगे, हम इनपुट वोल्टेज को बढ़ा रहे हैं, हम्म, और आप देख रहे हैं हमारी LED जगना शुरू हो गई। हाँ, हम दिस, अ, थ्रेशोल्ड वोल्टेज की वैल्यू क्या आई है यहाँ पे आप देख सकते हैं, 2 से आगे 3 डिविजन्स आ गए। It mean the value is equal to 2.15 volt is the threshold voltage of the green LED.
देखिए जैसे आपने अभी वीडियो में देखा, जो हमारी वोल्टेज की वैल्यू आई है ग्रीन लाइट के लिए वो किसके बराबर आई है, 2.15 वोल्ट। और जो एनर्जी की वैल्यू यहाँ से हम सॉल्व करके निकालेंगे वो किसके बराबर होगी, वो बराबर होगी हमारी, अ, three point four four into ten raise power minus nineteen. और जो, अ, PLANCK CONSTANT की वैल्यू यहाँ पे आएगी वो बराबर आएगी six point zero one zero two, six point zero two into ten raise power minus thirty four joule second.
जैसा कि आप देख रहे हैं अभी हमने सर्किट को कनेक्ट करके रखा हुआ है और ब्लू LED की हम थ्रेशोल्ड वैल्यू को कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे। हम इनपुट वोल्टेज को बढ़ा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं हमने इनपुट वोल्टेज की वैल्यू हमारी आई है 2.5 वोल्ट और हमारा LED blue LED, अ, फॉरवर्ड बायस हो चुका है, थ्रेशोल्ड वोल्टेज से उसकी वैल्यू एक्सीड कर चुकी है और ये काम करना शुरू हो चुका है। तो threshold voltage value of the, uh, blue LED equal to 2.5।
कि जैसे आपने अभी वीडियो में देखा, जो हमारी थ्रेशोल्ड वोल्टेज थी ब्लू लाइट के लिए वो किसके बराबर थी, 2.5 वोल्ट।
अब हम आगे बाकी, बाकी कैलकुलेशंस करेंगे।
जब हम उसे, अ, चार्ज के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एनर्जी की वैल्यू क्या आएगी, एनर्जी की वैल्यू आएगी four into ten raise power minus nineteen. और यहाँ से हमारी PLANCK CONSTANT की वैल्यू क्या आएगी, six point zero into ten raise power minus thirty four joule seconds. I hope आपको ये रीडिंग कैसे आ रही है ये समझ आया होगा।
आगे हम एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी के ग्राफ को ड्रा करेंगे और वह, वहाँ से हम PLANCK CONSTANT की वैल्यू को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे।
आपको वीडियो में एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ दिखाई दे रहा होगा। ये हमने प्लॉट किया हुआ है, जो हमें रीडिंग्स आई हैं वहाँ से हमने इसकी वैल्यू, अ, यहाँ पे पुट करके ये ग्राफ प्लॉट किया हुआ है। फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कैसे आई है हमारे पास, देखिए फ्रीक्वेंसी बराबर होता है सी अपॉन लैम्डा। तो सी किसके बराबर होगा, three is to ten raise power eight, और लैम्डा जो ऑलरेडी हमें value red, orange, green and blue की wavelength हमें पहले ही पता है, तो यहाँ से हमें फ्रीक्वेंसी की वैल्यू पता चल जाएगी और हम एनर्जी वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ प्लॉट करेंगे और जो हमारे पास वहाँ से डाटा आएगा वहाँ से हम क्या निकालेंगे, PLANCK CONSTANT की
वैल्यू। तो with the help of slope. तो स्लोप कैसे हम, अ, फाइंड आउट करते हैं? Slope is equal to del Y upon del X. तो स्लोप निकालने के लिए हमें मिनिमम तीन, अ, वैल्यूज चाहिए होती हैं। और देखिए यहाँ पे हमने कौन कौन से तीन वैल्यू ली हैं, फोर, फोर, फोर वोल्ट किसकी वोल्ट थी, वो एनर्जी किसकी थी, वो आई थी हमारी ब्लू लाइन की, minus two point nine six, two point nine six किसकी आई थी, orange, divided by frequency of the, uh, uh, blue light and the frequency of the orange light. इसको माइनस करेंगे, ये फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कहाँ से आएगी, ये वैल्यू आएगी जब F is equal to C divided by lambda. जब हमने इसे सॉल्व किया तो हमारा रिजल्ट क्या आया, six point one into ten raise power minus thirty four. तो ओरिजिनल वैल्यू किसके बराबर होती है, six point six into ten raise power minus thirty four. अब कितना परसेंट एरर है इस इंस्ट्रूमेंट में, एरर हम कैसे निकालेंगे, observe value minus exact value, exact value minus observe value divided by exact value. कितना परसेंट एरर आया हमारा, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो आई होप इस ग्राफ के तहत आपको समझ आया होगा कि हम कैसे PLANCK CONSTANT की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। इसी के साथ हमारा ये प्रैक्टिकल खत्म हुआ। Thank you very much.